हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra टेक में। सिस्टर हम लोग जिस कंपनी के ऊपर अपडेट लेने वाले हैं आरसीएफ है। अभी मैंने आपको कुछ टाइम पहले ही, मतलब ज़्यादा लंबा टाइम नहीं हुआ दोस्तों, इसके ऊपर मैंने आपको अपडेट किया था। अभी देखिए आज आठवां दिन हो जाएगा, छब्बीस रुपये सत्तानवे, मतलब एक तरीके से आपको ट्वेंटी सेवन रुपीज़ के अराउंड ये शेयर मिल रहा था। अभी इसने ब्रेकआउट दे दिया है दोस्तों, थर्टी रुपीज़ नाइन्टी पे ट्रेड कर रहा है और ये लास्ट कॉल है जो इसमें एंट्री लेना चाहते हैं, क्योंकि ये अब ऑलरेडी अपने काफ़ी हायर लेवल पे ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ से हो सकता है अगर ऐसे ही इन्वेस्टमेंट मिलती रही तो काफ़ी तेज़ी से ग्रो कर सकता है। तो क्या पॉसिबिलिटीज़ है उन सभी को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। क्विक अपडेट दूंगा मैं आपको इसके फाइनेंशियल कंडीशन पे, क्योंकि आठ दिन पहले ही डिस्कस किया था, कोई इतना इसमें कुछ नया नहीं हुआ है। तो फटाफट अपडेट लेंगे, इसके चार्ट पे भी बात करेंगे, न्यूज़ अगर कोई आ रही होगी तो उस पर भी हम लोग डिस्कस कर लेंगे। मेरे साथ वीडियो बने रहिए, जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखिए जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं न्यूज़ और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स के लिए लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो दोस्तों जैसे कि मैंने इसमें देख रहा था, आज भी सबसे एक्टिव जो शेयर था अपने इंडिया में ये आरसीएफ ही था और बहुत बड़े वॉल्यूम के साथ, मतलब इससे जो बिलो पे वोडाफोन आइडिया था वो हाफ बिलो था इससे, तो काफ़ी तगड़ा आज इसमें ट्रेड देखने को मिला है। उसी तरीके से दोस्तों आरवीएनएल भी बिना रुके बहुत तेज़ी से ग्रोथ हुए जा रहा है हुए जा रहा है, काफ़ी अच्छा इसकी भी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। तो उसको पे भी, उस पे तो हम लोगों ने अपडेट अभी जल्दी में ही लिया था। तो अभी आरसीएफ पे अपडेट लेते हैं सबसे पहले Indian Railway Finance Corporation पे। तो थर्टी रुपीज़ नाइन्टी पैसे के अराउंड शेयर हमको देखने को मिल जाता है। अर्निंग पर शेयर अच्छा है इसका, मार्केट कैपिटल भी अच्छा है, डिविडेंड यील्ड के मामले में भी ठीक है और प्राइस अर्निंग रेशियो भी सेक्टर वाइज इसका सही है। अगर इसके खबर पे बात करें दोस्तों, तो जैसे कि मैंने अभी आपको एक बार मैंने आपको जैसे अभी आठ दिन पहले ही डिस्कस किया था, तो मैंने आपको एक चीज़ बताया था कि ये शेयर जो है इसको जो प्रॉफिट मार्जिन है वो बहुत बहुत ज़्यादा हाई है, क्योंकि यहाँ पे देखिए आपको ऑलमोस्ट देखने को मिलेगा सौ परसेंट कंपनी कमाई कर रही है, कुछ हद तक इसका बस जो खर्चे में जाता है, एक्सपेंस बहुत कम है इस कंपनी के और प्रॉफिट का कोई हिसाब ही नहीं है। 99% प्रॉफिट मार्जिन बन रहा है, किसी में 100 चला जा रहा है, तो बहुत तगड़े पे मार्जिन है। और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा दोस्तों कि मतलब इंटरेस्ट, ऑब्वियसली इंटरेस्ट इनका काफ़ी पड़ता है, बट स्टिल आप देखेंगे कोई इसको ना टैक्स का चिंता है, कोई यहाँ पे अर्निंग बहुत अच्छी आ रही है। बस जो कटता है दोस्तों वो सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट के नंबर हैं। तो ऐसा समझिए कि एक्सपेंस और इंटरेस्ट जो अगर ऐड भी कर दें तब भी कंपनी प्रॉफिट में हमको देखने को मिलती है। तो लगातार बेहतरीन परफॉर्मेंस है इसका।
और कंडीशन वाइज में भी काफ़ी शानदार परफॉर्म कर रहा है। अगर खबर की बात करें दोस्तों तो खबर में वही था जो एक हफ्ते पहले मैंने जब अपडेट किया था आपको आठ दिन पहले, तो उस टाइम पे वही बात थी कि जो दो शेयर हैं रेलवे से कनेक्ट करते हैं एक दूसरे को, तो दोनों ही काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और वो हम दोनों को पता है कौन सा है, आरवीएनएल और आरसीएफ दोनों पे ही बात हो रही थी। मतलब दोनों की फील्ड भले अलग है दोस्तों, पर क्योंकि रेलवे से मिलते जुलते नाम है तो उस तरीके से लोग उनको बेसिकली उसी में काउंट करते हैं। फिर ये भी रेलवे मतलब ये भी गवर्नमेंट के अंदर आता है और वो भी, तो उस वजह से ठीक है। तो अभी हम लोग दोस्तों अगर इसकी कुछ खबर के ऊपर बात करें तो सब वही एक हफ्ते पहले वाला ही है और कुछ नया नहीं है, पर कंडीशन में हमको हमेशा नया देखने को मिलता है क्योंकि ग्रोथ जो है इसकी लगातार बनी हुई है। अगर इसके हम लोग दोस्तों चार्ट पे अपडेट लें तो ये देखिए कुछ जोन थे, कुछ लेवल्स थे, जैसे ही इन्वेस्टमेंट में इसमें आना शुरू हुआ मैंने तुरंत आप लोगों को ये दिखाया कि इसमें ज़रूर से इन्वेस्टमेंट के लिए जाइए। जैसे ही ये बार्स बनने शुरू हुए मैंने आपको तुरंत कॉल दिया कि इसके अराउंड अब मुश्किल से मिलने वाला है, बाई करिए, टारगेट्स हमको अचीव होते रहेंगे। और उसी तरीके से ये शेयर देखिए दोस्तों लगातार, क्योंकि इन्वेस्टमेंट जो है इसमें बहुत बड़ी मात्रा में आ रही है, ये सब बार्स आपको दिख रहे हैं और इनकी वजह से जो ये शेयर ट्रेड अप हुआ है, इतना तेज रैली दिखाया है, ये इसका बिग रीज़न है। अपकमिंग टारगेट्स की बात करें दोस्तों तो ऑलरेडी ये अपने हाई के अराउंड है, मतलब हाई के अराउंड क्या एक तरीके से, हाँ बस हाई के अराउंड है, पहुंच ही जाएगा। इकतीस रुपये सत्तर पैसे इसका हाईएस्ट पॉइंट है, मतलब 52 वीक हाई भी वही लेवल है और इकतीस रुपये सत्तर पैसे भी वही लेवल है। तो इस हिसाब से हमको देखने को मिलता है दोस्तों कि अगले दिन, मतलब अगर कल के दिन ये ट्रेड शेयर मतलब इस तरीके से रहता है तो ये अपने जो सबसे ऑल टाइम हाई लेवल गया था उसको भी ब्रेकआउट करके उसके ऊपर क्लोजिंग दे सकता है। और ऐसा होता है तो फिर इसमें जो इजीली जो टारगेट्स हैं वो मिलने वाले हैं, हम लोग इसमें काफ़ी बड़े-बड़े टारगेट्स लेके चल सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे देखिए दोस्तों इससे ऊपर अभी तक जो सबसे हाईएस्ट इसमें प्रेडिक्ट किया गया था पहले, बहुत टाइम पहले, जो टेक्निकल मतलब जो चार्ट में ऐसे टेक्निकल्स होते हैं इंडिकेटर्स, उन्होंने फाइंड किया था, वो सबसे अबव लेवल था thirty three rupees twenty five पैसे का, इसीलिए मैंने आपको वो टारगेट भी दिया था। पर जिस हिसाब से इस टाइम पे इन्वेस्टमेंट आ रही है शेयर में, लगातार वॉल्यूम काफ़ी तगड़े तरीके से जनरेट हो रहा है, उस हिसाब से शेयर और ऊपर जाने वाला है। और बाकी मैंने आपको डिविडेंड के बारे में बताया ही था। तो अभी हम लोग देखने को मिलेगा ये thirty three rupees twenty five पैसे के पास। इसके बाद हम लोग इसमें और टारगेट्स के लिए जा सकते हैं और वो टारगेट्स हमको अब फोर्टी अबव देखने को मिलते हैं, तो ज़रूर से इस वजह से। और अगर ख़रीदने की बात करें तो लॉन्ग व्यू के हिसाब से दोस्तों आप बिल्कुल इसमें ख़रीदने के लिए जा सकते हैं। बाकी जो अभी चाहते हैं कि बीच में खरीद लूँ तो उसकी रेंज अभी 28 तक है, मतलब इसके बिलो ही बाई करिए ताकि आप सही जोन में खरीद पाएँ। बाकी जो शेयर में ग्रोथ है दोस्तों, वो जिस हिसाब से वॉल्यूम जनरेट हो रहे हैं, अगर इस चीज़ को ये शेयर बरकरार रखता है तो यकीन मानिए ये बहुत ग्रो होने वाला है। क्योंकि अभी हम लोग अगर इसके पुराने चार्ट्स में कैंडल्स देखें तो हमको देखने को मिलेगा बहुत बहुत मिनिमल से कैंडल्स हैं, ये कुछ भी नहीं है एक तरीके से, इसमें कुछ भी इन्वेस्टमेंट नहीं बनी होगी क्योंकि ये कितने छोटे छोटे बार्स दिख रहे हैं और एक यहाँ पे ये आ जाता है, इतना बड़ा ग्रोथ हुआ तो जाहिर सी बात है इन्वेस्टमेंट बहुत बड़े वॉल्यूम पे आ रही है और इस वजह से शेयर ग्रोथ भी कर रहा है। तो नई जो कॉल्स है सपोर्ट आप स्टॉप लॉस ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ के अराउंड लगाएंगे, ट्वेंटी एट रुपीज़ के अराउंड खरीदने के लिए जा सकते हैं और जो पहले से बाई करके रखे हैं अभी भी होल्ड करके चले, थर्टी थ्री रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसे टारगेट हिट होने के बाद फोर्टी रुपीज़ के टारगेट के लिए बने रहिए जो लॉन्ग व्यू देखते हैं। और जो बहुत लॉन्ग व्यू देखते हैं मतलब अब से पाँच छः साल का, तो अगर इन्वेस्टमेंट जिस हिसाब से अर्निंग है, फाइनेंसिंग के लिए लोग जितना ज़्यादा इसको यूज़ करेंगे ये शेयर और अब अब देखने को मिल जाएगा। तो उस हिसाब से ये बहुत बेहतरीन इन्वेस्टमेंट के लिए शेयर है। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट साथ नेक्स्ट वीडियो में।